पति पत्नी के बीच में यदि कोई तीसरा आ जाए तो उस रिश्ते को बचाना नामुमकिन सा हो जाता है। कोई यानी कि सौ परसेंट में से एक परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो ऐसे कांड के बाद भी संभल जाते हैं। आज की जो सच्ची घटना मैं लेकर आई हूँ, ऐसी ही एक कारण की वजह से एक परिवार पूरा बिखर जाता है। अगर वीडियो को आपको पूरा जानना है तो आपको वीडियो के अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी आज आपके सामने लेकर आई हूँ यूपी गाजियाबाद की मोदी नगर की सच्ची घटना। यहाँ पर एक परिवार, जिस परिवार का मुखिया होता है विकास शर्मा, जो कि एक कंपनी में एज ए मैनेजर जॉब करता है। अच्छी खासी जॉब है, पत्नी है, तीन बच्चे हैं, सकुशल परिवार है, किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है। लेकिन उसकी शादी को करीबन बारह साल हो चुके हैं और बच्चों की ज़िम्मेदारी, पत्नी हमेशा जिम्मेदार बातें करती है, यानी कि वो अब अपनी पत्नी में एक गर्लफ्रेंड ढूंढता है जो कि उसे नहीं मिलती है। सिलसिला यूँ ही चलता है और अब इनमें अक्सर छोटे मोटे झगड़े होते रहते हैं, जो कि हर हर पार्टनर्स में होते हैं, हर वैवाहिक जोड़े में होते हैं। घर की चीज़ों को लेकर, रिश्तों को लेकर, बच्चों की जिम्मेदारियों को लेकर हर रिश्ते में ऐसा होता है। यानी कि पति पत्नी जब होते हैं और जब उनके बच्चे होते हैं तो हर रिश्ते में ये झगड़े होते हैं। लेकिन ये व्यक्ति जो कि विकास शर्मा है, इन्हीं झगड़ों को इतनी बड़ी वजह बना लेता है कि अपने ही ऑफिस में काम करने वाली एक महिला जिसका नाम होता है अनीश शुक्ला, जो कि तीन महीने पहले ही ज्वाइन करती है उस कंपनी में, उससे एक लव अफेयर चला लेता है। धीरे धीरे उससे इतनी सारी बातें करता है, वो भी इसकी तरफ ध्यान देती है और दोनों एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में बन जाते हैं। अब वो एक दूसरे के साथ हस्बैंड वाइफ की तरह रहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो विकास शर्मा था, उसने अपनी उस गर्लफ्रेंड को कुछ भी नहीं बताया था कि मेरे बच्चे भी हैं, मेरी शादी हो चुकी है, ऐसा उसने कुछ उसको नहीं बताया था, जिसका उसे पल पल डर रहता था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये इसको सारी बातें पता चल जाए और ये मेरे जीवन से चली जाए। वो इसी फियर में डर जीता रहता है। लेकिन एक दिन ऐसा होता है कि उस जो उसकी पत्नी है उसको उस अनीशा शुक्ला का पता लग जाता है और वो सीधे जाकर उससे मिल लेती है और उससे बता देती है कि मेरे पति के तीन बच्चे हैं और वो मेरे पति हैं, बारह साल उनकी शादी को हो चुके हैं, तुम उनके पास से हट जाओ, तुम हमारे रिश्ते को खराब कर रही हो। लेकिन कहते हैं प्यार का भूत जब चढ़ता है ना तो दो बच्चों का बाप दिखता है ना चार बच्चों का बाप दिखता है, जैसा कि इस कहानी में होता है। उस अनीशा शुक्ला को वो बहुत ही प्यारा लगता है विकास शर्मा, और वो उसका साथ छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होती है और ना ही विकास शर्मा को पता लगने देती है कि मुझे पता है तुम्हारे तीन बच्चे हैं।
अब विकास शर्मा और उसकी पत्नी के बीच में, जो जिसका नाम सोनिया शर्मा होता है, उनमें बहुत ज़्यादा लड़ाई होती है और बस इसी बात का डर रहता है कि कहीं ये मेरी पत्नी से पत्नी से ना ढूंढ निकाले। वो जब ज़्यादातर परेशान रहता है तो यहाँ पर अनीशा शुक्ला उससे कहती है कि तुम इतने परेशान क्यों रहते हो? तभी वो कुछ नहीं बोलता है। तभी सामने से अनीशा शर्मा कहती है, अनीशा शुक्ला, कि मुझे सब कुछ पता है, तुम्हारे तीन बच्चे हैं, तुम्हारी शादी को बारह साल हो चुके हैं, लेकिन मुझे इनसे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। मुझे तुम्हारे साथ ही ज़िंदगी बितानी है, तुम्हें जो भी करना है अपनी पत्नी का करो, उसे हमारे बीच से हटाओ। जैसे ही वो अनीशा शुक्ला इन बातों को कहती है तो अब मानो जो विकास शर्मा है उसके अंदर का डर बिल्कुल खत्म हो गया हो और अब वो अपनी पत्नी को मारने के नए नए तरीके गूगल से सर्च करने लगता है। वो सर्च करता है कि अगर मैं अपनी पत्नी को मार देता हूँ तो मैं क्राइम से कैसे बच सकता हूँ, यानी पुलिस से कैसे बच सकता हूँ, और अगर मैं इसको मार भी देता हूँ, पुलिस से भी बच जाता हूँ, तो क्या मेरी पत्नी मुझे भूत बन के तो नहीं डराएगी। ऐसे बहुत सारी चीज़ें वो गूगल पे सर्च करता है और साथ ही साथ वो अनीशा शुक्ला भी यही चीज़ें सर्च करती है। सभी चीज़ों को सर्च करने के बाद वो दोनों डिसाइड करते हैं कि इसका मर्डर कैसे करना है। अब एक दिन ऐसा, यानी कि वो बस मौका ढूंढते रहते हैं, लेकिन उसको कोई भी मौका नहीं मिलता है और आखिरकार वो मौका एक दिन आ ही जाता है। वो जो महिला है, यानी कि सोनिया शर्मा, उसके मायके से उसके पिता का फ़ोन आता है कि बेटा तुम्हारे भाई की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तुम घर पर चली आओ और कुछ पैसे भी लेकर चली आना। इस बात को सुनते ही अब सोनिया नहीं रुकती है और अपने पति से कहती है कि बच्चों को यहीं छोड़ो, मुझे अपने भाई को देखने के लिए जाना है, गाड़ी निकालो, सुबह जल्दी चलेंगे और शाम को आ जाएंगे। बस वो इतनी बात करती है और मानो विकास शर्मा है उसके पंख लग गए हों, उसको बस इंतजार था कि कब अपने बीच से मैं इस सोनिया शर्मा को हटाऊंगा। अब वो अपनी उस गर्लफ्रेंड पर भी फ़ोन कर देता है। प्लान के तहत उसकी गर्लफ्रेंड सीधी आती है और जब सुनसान रास्ता पड़ता है तो वहीं पर उसकी गाड़ी को घेर लेते हैं, आगे से उसकी गाड़ी में लिफ्ट मांगती है। उसकी पत्नी सोनिया शर्मा यहाँ पर मना करती है, लेकिन विकास शर्मा जबरदस्ती अपनी गर्लफ्रेंड शुक्ला को वहां पर बिठा लेता है। बैठने के बाद थोड़ी दूरी पर गाड़ी चलती है, तभी दोनों मिलकर एक रस्सी से उसके गले को घोट देते हैं। दोनों मिलकर तब तक घोट कर रखते हैं जब तक उसकी जान नहीं चली जाती। और इसके बाद अब वो वहां से भाग जाती है, यानी कि जो शुक्ला है, अनीशा शुक्ला, वो वहां से भाग जाती है अपने घर की तरफ। और वो जो व्यक्ति है, यानी कि उसका पति विकास शर्मा, वो अपने ससुर को फोन करता है कि पापा आप यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर बहुत सारे बदमाश आए जिन्होंने हमारे पास आकर मेरी पत्नी का मर्डर कर दिया है। जैसे वो इस बात को कहता है तो उसका पिता विश्वास नहीं करता, क्योंकि जो भी उनके बीच में लड़ाई होती थी उस लड़ाई को वो महिला यानी कि उसकी बेटी सोनिया शर्मा अपने पिता को बताया करती थी। हर बात से वो वाकिफ था, इसीलिए उसे ने तुरंत पुलिस को कॉल किया और कहा कि इसने मेरी बेटी का मर्डर किया है, ये इल्ज़ाम किसी और पर लगा रहा है। पुलिस भी उसकी बात को सुनती है और सख्ती से अब विकास शर्मा से पूछताछ करने लगती है। जैसे ही पुलिस अपना तरीका अपनाती है तो विकास शर्मा सारी बातें तोते की तरह बोलने लगता है और अपनी उस गर्लफ्रेंड का भी नाम बताता है। विकास शर्मा की तहरीर पर उसकी गर्लफ्रेंड को उन दोनों को पकड़कर जेल में डाल दिया गया है और उनकी इंसाफ की लड़ाई अभी भी जारी है। तीनों बच्चे उस महिला के पिता के पास हैं। ये एक ऐसी सच्ची घटना हमारे सामने आई जिसमें 12 साल तक दो लोग एक साथ रहे, फिर भी एक दूसरे का विश्वास नहीं जीत पाए और आखिरकार इस कहानी का अंत बहुत ही भयानक हुआ। उस महिला को अपनी जान देनी पड़ी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करिएगा। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।